पी एस टेट तो आ, साल में एक बार हो रहा है, लेकिन सी टेट रेगुलरली साल में दो बार हो रहा है। जो जुलाई को होने जा रहा है उसकी जो NOTIFICATION हो चुकी है। NOTIFICATION देखने के लिए आप जा सकते हैं यहाँ पर C T E T dot N I C dot I N. तो यहाँ NOTIFICATION होगी और नीचे CTET JULY 2024 information bulletin होगा। इंफॉर्मेशन बुलेटिन में टोटल जानकारी है। अगर ये वीडियो आप नहीं देखना चाहते तो वहाँ से स्टडी कर सकते हैं। फर्स्ट NOTIFICATION को देख लें यहाँ पर। मेन है कि सात जुलाई को संडे को एग्ज़ाम है, नाइनटीन्थ एडिशन है सीटेट का। टेस्ट ट्वेंटी लैंग्वेजेस में कंडक्ट किया जाएगा, एक सौ वन थर्टी सिक्स सिटीज़ में। तो इसके अलावा syllabus, language, eligibility criteria, examination fees, examination cities, important dates will be available. ये, ये वेबसाइट जो बताई है वहाँ पर अवेलेबल है। आज से फॉर्म फिल करने शुरू हो गए हैं, फिल कर सकते हैं, लेकिन अभी एक दो चार पाँच सात आठ कुछ बातें समझ के फिल करना ज़रूरी है। तो इसके बाद मेन क्या है कि आप इसको अच्छी तरह से रीड कर लीजिए। मार्च 2024 से शुरू है और दो अप्रैल 2024 तक ये फॉर्म फिल किए जाएंगे। तो मेरे ख्याल में बुलेटिन को देख लें थोड़ा सा, मेन चीज़ें हैं यहाँ पर। एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन ही फिल होने हैं, डेट पहले बता दी गई है। तो इसको इन्फॉर्मेशन को आपको इस इंफॉर्मेशन को आपको रीड कर लेना चाहिए। यहाँ मेन जो बोल्ड किए हैं उनको ज़रूर देख लेना चाहिए। एक गलती फिर आपको करेक्शन ऑनलाइन करने का मौका मिलेगा। अगर करेक्शन नहीं हो पाती तो आप दिल्ली जाना पड़ेगा, इतनी मेरे ख्याल में कोई कोशिश नहीं करेगा। यहाँ है पोस्टल पिन कोड जो है ज़रूरी है हर हालत में। और दूसरी बात है कि अगर आप दो पेपर फिल करना चाहते हो तो एक ही फॉर्म में फिल करेंगे और पेपर वन पेपर टू है ना, पेपर थ्री की भी बात है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी के जो इन्फ्लुएंस है वो देखने को नेक्स्ट फ्यूचर में मिलेंगे हमें। तो कैंडिडेट ऑनलाइन अगर दो फॉर्म फिल करता है तो उसका कैंडिडेचर कैंसिल कर दिया जाएगा। अगर आपने पेपर वन पेपर टू फिल करना है तो आपको एक ही फॉर्म में फिल करना होगा और अपना ईमेल और फ़ोन नंबर केयरफुली फिल करना है। सारी इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन सीटेट के लिए। ये एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए गाइडलाइंस है। यहाँ मैं सिर्फ ये नहीं बताऊंगा कि एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का पूरा मेथड यहाँ नहीं बताऊंगा। हाँ, आपको अपना जैसे है फोटोग्राफ जो के साइज़ में छोटा चाहिए और सिग्नेचर का साइज़ भी है ना छोटा चाहिए। जैसे है कि upload scanned photograph signature JPG JPEG format में होनी चाहिए और।
साइज़ जो है 10 टू 100 के बी के बीच में होना चाहिए। ऐसे ही सिग्नेचर का साइज़ जो है 3 टू 30 के बी के बीच में चाहिए। ये थोड़ी बातें ध्यान में पहले से रखनी है, जब फॉर्म फिल करते हैं तो डिस्टर्ब हो जाते हैं, दैट इज़ वाई ये पहले बता रहा हूँ। Password must be from eight to thirteen characters, है ना। uh, उसमें ये स्पेशल uh, कैरेक्टर्स जैसे एट द रेट, हैश वगैरह ये शामिल होने चाहिए। एक अपर एटलीस्ट स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। इसके अलावा फॉर्म फिल करने के लिए नॉर्मल जो प्रॉब्लम आती है उनकी बहुत ब्रीफ में ये बातें बता रहा हूँ कि नॉर्मली जिन कई कॉलेज की लिस्ट आती है कि कई कॉलेजेस का नाम बीच में शामिल नहीं होता, तो आपने कुछ भी घबराना नहीं है, अदर्स को फिल कर देना है। लैंग्वेज जब ऑप्ट करनी है तो कोशिश करना है लैंग्वेज टू ऑप्ट करनी है, एक और दो, है ना। आ, तो आ, कोशिश ये करनी है जो भाषा आपके लिए कंफर्टेबल है, आसान है, जिसमें मास्टरी है, खास करके जो पोयम का पोयम का पैराग्राफ आता है, अगर आपकी मदर टंग है उसमें आप कंफर्टेबल हो, जहाँ हिंदी में कंफर्टेबल हो, तो आप फर्स्ट उसको चूज़ कीजिए। जो डिफ़िकल्ट लगती है, फॉर एग्जांपल इंग्लिश ही नॉर्मली हो सकती है, तीन भाषाएं बनती हैं, रीजनल है, नेशनल है, इंटरनेशनल है, लेकिन ऑप्शन वहाँ ज़्यादा होगी, रीजनल की ज़्यादा होगी। तो आपने ये पोयम का जो पैराग्राफ आता है, जैसे सात आठ क्वेश्चन आते हैं, उसमें प्रोबेबली कई बार साहित्यिक जो टर्मिनोलॉजी यूज़ की होती, हो, होती है, उसके मीनिंग ना पता होने के कारण आप एक या दो मार्क्स का लॉस कर सकते हो। दैट इज़ वाई वो फिल कीजिए लैंग्वेज जो आप प्रेफर करते हो कि मेरा कॉन्फिडेंस है, और कॉन्फिडेंस विद पर्टिकुलरली लिटरेचर में है, लिटरेरी लैंग्वेज यूज़ की जाती है। और दूसरी आप जो कम कंफर्टेबल फील करते हैं या डिफिकल्ट लगती है सेकंड लैंग्वेज, उसको फिल कीजिए। स्ट्रीम ऑप्ट करनी है पी एस टेट में तो सात आठ स्ट्रीम्स है ना, जैसे म्यूज़िक की है, फिजिकल एजुकेशन इनकी अलग अलग है, उर्दू की, संस्कृत की है। लेकिन सी टेट में सिर्फ दो स्ट्रीम आती हैं, एक तो ह्यूमैनिटीज़ या आर्ट्स के लिए सोशल साइंस की स्ट्रीम है जिसमें हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, ज्योग्राफी के क्वेश्चन पीए पूछे जाते हैं और 15 या 20 के करीब क्वेश्चन होते हैं पैडागॉजी के। दूसरी तरफ है साइंस स्ट्रीम, साइंस में दो डिवीज़न है, साइंस और मैथ्स। इट मीन्स मैथ्स वाले मैथ्स वाले कंफ्यूजन में रह सकते हैं, क्योंकि ये बात बता दूं कि अगर मैथ आपने लिया हुआ है, मैथ आपने लिया हुआ है आर्ट्स में, मान लीजिए मैथ इकोनॉमिक्स के साथ है, तो आप एसएसटी ले सकते हैं, फिल आप कोई भी कर सकते हैं, सोशल साइंस स्ट्रीम भी कर सकते हैं, दूसरी भी कर सकते हैं, क्योंकि आपने 60 क्वेश्चन से डील करना है। 60 में से आपने मिनिमम 45 क्वेश्चन जो हैं वो आपके कंटेंट के होंगे। फॉर एग्जांपल अगर सोशल साइंस फिल करते हैं तो इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री, ज्योग्राफी के होंगे। अगर आप मैथ और साइंस फिल करते हैं, इधर है आपका साइंस बन गया। मैथ वाले ये बता रहा हूँ कि कंफ्यूजन में रह सकते हैं। तो जिन्होंने मैथ पढ़ा हुआ है, सॉरी साइंस पढ़ी हुई है, वो हर हालत में मैथ और साइंस ही फिल करेंगे, वो एसएसटी फिल नहीं करेंगे। कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि 45 क्वेश्चन उस क्वेश्चन उस सब्जेक्ट से आपको आपने आंसर देना है, that is why आपको वही चूज़ करना चाहिए जो आपने ग्रेजुएशन में पढ़ा है। सो साइंस वाले क्लियरली है मैथ साइंस को चूज़ करेंगे और 45 क्वेश्चन उसने मैथ और साइंस के ही आंसर देने हैं। 15 क्वेश्चन जो है पेडागॉजी के होंगे। बाकी जो है इकोनॉमिक्स जहाँ पॉलिटिकल सोशल साइंस है ना, ये ह्यूमैनिटी आर्ट्स वाले हैं, वो पक्का एसएसटी ही फिल करेंगे। लेकिन मैथ दो तरफ आता है, तो आपको ये चूज़ करना है कि क्या आप अगर तो आप कॉन्फिडेंट हैं कि आप साइंस के 2022 क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं तो मैथ साइंस आप फिल कर सकते हैं, बेशक आपने इकोनॉमिक्स पढ़ी है। लेकिन आपने अगर इकोनॉमिक्स के साथ है तो आप एसएसटी फिल कर सकते हैं, क्यों कारण है कि आपको फिर जो 2022 क्वेश्चन जो होंगे मैथ्स के नहीं देने होंगे, मैथ्स का फिर कोई क्वेश्चन नहीं दोगे, सिर्फ आप फिर हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और ज्योग्राफी, ये इनके आंसर आपने लगभग 40 उसके देने हैं। हाँ, सो इनके लिए थोड़ा डिसीजन डिफ़िकल्ट हो सकता है। वापस चलते हैं यहाँ पर, नहीं अभी ये रहा। आ, तो कैटेगरी आपने केयरफुली फिल करनी है, कभी भी कैटेगरी आपकी चेंज नहीं हो सकती क्योंकि उसके साथ फीस भी जुड़ी होती है, आगे चल के देखते हैं, और रिजल्ट भी जुड़ा होता है, क्योंकि जो रिजर्व कैटेगरी के हैं वो 82 पर पास होते हैं और जनरल कैटेगरी के 90 पर पास होते हैं। हालांकि पास के चक्करों में मत पीजिए पड़िए, ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लेने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ये पॉसिबिलिटी है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी के जो रूल है अप्लाई हो गए तो ये हो सकता है कि सी टेट के मार्क्स आपकी रिक्रूटमेंट के वक्त काउंट किए जाएं। That is why आपको ज़्यादा गेन करने की तरफ जाना है। सो कैटेगरी केयरफुली सोच समझ के, जिसका सर्टिफिकेट है रिक्रूटमेंट के वक्त ही नॉर्मली चाहिए, लेकिन आप वही फिल कीजिए क्योंकि कैटेगरी जो है रिजल्ट में मार्क हो जाती है। दूसरा, आप कैटेगरी को चेंज नहीं करवा सकते, ऑनलाइन करेक्शन भी नहीं करवा सकते, जाके करेक्शन भी नहीं करा करवा सकते। और जो मार्क्स हैं ये एक प्रॉब्लम आएगी अगर आप अपीयरिंग है बीएड या डीएलएड में आपने पहला दूसरा तीसरा दिन भी है या छः महीने गुजार चुके हैं, आप पेपर दे सकते हो। आपके प्रॉब्लम क्या आएगी फॉर्म फिल करने में, मार्क्स को फिल करने के लिए आपको ऑप्शन मिलेगी और वहाँ पर आप जहाँ तो अप्रॉक्सीमेट जितने आपके अगर फर्स्ट सेम का रिजल्ट आ गया है, जहाँ अंदाज़ा है उतने फिल कर, थोड़े से उससे कम फिल कर दीजिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। हाँ, ये ध्यान रखना है कि जो ये फिगर जो है राउंड होनी चाहिए। राउंड कैसे करते हैं, अगर 60 है है ना, आ, तो इससे ज़्यादा पाँच से ज़्यादा है तो ये 61 बन जाएगा, अगर पाँच से ये कम है तो 59 बन जाएगा, ऐसे ध्यान रखना है। अच्छा, बाकी जो है फीस है यहाँ पर जनरल कैटेगरी, ओबीसी, नॉन क्रीमी लेयर, है ना, पेपर वन और टू दोनों के लिए है, <laughs> सॉरी दोनों के लिए नहीं, एक के लिए है। जहाँ paper one, paper two, paper one है जिन्होंने एलिमेंट्री टीचर के लिए लगना है और ये मास्टर केडर के लिए लगना है, पेपर टू उनके लिए है। तो जो मैं पीछे ऑप्शन बता के आया हूँ मैथ्स और साइंस जहाँ फिर एसएसटी की, वो पेपर टू में होगी। ओके, तो आगे चल के पेपर थ्री भी आने वाला है। जैसे मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी का इम्पैक्ट दिखाई दे रहा है, तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी ने ये कहा है कि चार टेट होंगे, कम से कम चार पेपर होंगे। तो एक जो एलिमेंट्री से डाउन वाले हैं, एक एलिमेंट्री हो गए और एक टेंथ तक और एक पीजीटी हो गए। तो नेक्स्ट जनवरी में ये एग्ज़ाम भी होगा, ये संभावना दिखाई देती है। दैट इज़ वाई उनको भी तैयार रहना चाहिए। सिलेबस की बात करते हैं, सिलेबस में भी साथ में चेंज आएगा, न्यू एजुकेशन पॉलिसी की लाइट में उसको चेंज किया जाएगा। तो ये फीस है इनकी एक हज़ार। अगर आप दोनों फिल करते हो, एक ही फॉर्म में दोनों फिल करने हैं, अलग अलग फॉर्म नहीं फिल करने, तो दो सौ रुपया बढ़ जाता है। एस सी एस टी जो है डिसेबल्ड पर्सन है, उनकी आधी फीसों से पाँच सौ हो गई। और अगर दोनों paper fill admit card download करना है, लगभग दो तीन दिन पहले एग्ज़ाम से आ जाता है, डाउनलोड आपने करना है, उसके लिए वेबसाइट दी गई है। और एड्रेस कॉरेस्पॉन्डेंस के लिए ये दो मोबाइल नंबर, ईमेल आप रजिस्ट्रेशन के वक्त फिल करेंगे, उसी पर जो कम्युनिकेशन होगा, पहले ही बात हो चुकी है। एप्लीकेशन फिल करने के लास्ट में कंफर्मेशन पेज है, उसका रिकॉर्ड रखना है फ्यूचर रेफरेंस के लिए, प्रिंट निकलाना है उसका। शेड्यूल है सीटेट का आ, पेपर टू का, पहले पेपर टू होगा, आ, उसी सेंटर में आपका हो जाता है। आपको अगर दोनों हैं तो उसी सेंटर में हो जाएंगे, आपको इधर उधर नहीं भागना। ऑफलाइन मोड में हो रहा है एग्जाम, इट मीन्स एक दिन में हो जाने हैं, एक दिन में दोनों एग्जाम हो जाने हैं। जो बीएड वाले हैं पेपर टू दे रहे हैं, वो साढ़े नौ से बारह बजे तक होगा, डे ढाई घंटे का एग्जाम है ना। जो पेपर वन है एलिमेंट्री का, वो दो बजे से साढ़े चार बजे तक है, ये भी ढाई घंटे का होगा। सात एलिजिबिलिटी आपको पहले बता दिया गया है कि आप अपीयर हो चुके हैं टीचर एजुकेशन प्रोग्राम में, एडमिशन ले चुके हैं तो यू आर एलिजिबल.
बाकी की मार्क्स की एलिजिबिलिटी है, वहाँ जब आप फॉर्म फिल करोगे तो छः सात कैटेगरीज आएँगी, जैसे पी एस टेट में आएँगी वैसे ही वही ऑप्शन आएँगी कि आपने डी एल एड एक साल की की है, स्पेशल एजुकेशन की है, इंटीग्रेटेड की है, B Ed integ B A B Ed integrated की है, B S C B Ed integrated की है, प्लस टू के साथ की हुआ है कुछ, या ग्रेजुएशन के साथ, ये कॉम्बिनेशन होंगे वहाँ पर। पेपर वन है पहली से पांचवी कक्षा को टीच करने के लिए, पेपर टू है सिक्स टू एट्थ को टीच करने के लिए। बाकी पेपर थर्ड जो आएगा <laughs> वो नेक्स्ट में आएगा। ये रहा आपका सिलेबस, पहले वाला सब कुछ वही स्ट्रक्चर है। Child development and pedagogy compulsory है, थर्टी एमसीक्यू थर्टी मार्क्स का, मैथमेटिक्स कंपलसरी है, पेपर वन का है, ये भी thirty MCQ thirty marks, environmental study compulsory thirty marks thirty MCQ, language one and language two ये भी कंपलसरी है। तो जो पेपर वन है वो सब कुछ कंपलसरी है, कोई कंफ्यूजन नहीं है। टोटल मार्क्स 150 हो गए, एमसीक्यू 150 हो गए। ट्वेंटी लैंग्वेजेस हैं, इनमें से आपने टू ऑप्ट करनी है, पहले बात कर चुके हैं, बात कर चुके हैं। पेपर टू का सिलेबस सिर्फ बाकी सब सेम है, सीडीपी है, मैथ्स और साइंस के ये जो आगे आपने स्ट्रीम को ऑप्ट करना है, इसके सिक्सटी एमसीक्यू या मार्क्स होंगे, है ना। आ, तो ये लगभग आधे मैथ्स के हो जाएँगे ट्वेंटी के करीब और साइंस के ट्वेंटी ट्वेंटी टू के करीब, है ना। आ, तो जो बाकी के इनके फोर्टी फाइव मतलब हो जाएँगे मिलके, और बाकी के पंद्रह question pedagogy of maths and science के होंगे। सोशल स्टडी का भी ऐसे ही पिछले पहले बताया है, history, political science and geography sixty. आप इनमें से एक कोई चूज़ करोगे। लैंग्वेज कंपलसरी वन ये आसान वाली चूज़ करनी है, पोइट्री वाली ये होती है, दू, दूसरी आपको जो डिफ़िकल्ट लगती है, आपको जो डिफ़िकल्ट लगती है वो दूसरी लैंग्वेज फिल कीजिए। नॉर्मली पहली अपनी मदर टंग, जो मदर टंग प्रेफर करते हैं वो फिल कीजिए, अदरवाइज हिंदी फिल कीजिए। अगर आपकी इंग्लिश आपको इजी है, आप कॉन्वेंट में या इंग्लिश मीडियम में आपकी फ्लुएंसी ज़्यादा है, पोइट्री आप अच्छी जानते हो, तो आप इंग्लिश जो पेपर होगा बाईलैंग्वेज होगा, हिंदी और इंग्लिश में क्वेश्चन पूछे जाएँगे। जो पी एस टेट है वो पंजाबी और इंग्लिश में होता है। क्वालिफाइंग मार्क्स आपने पास कितने में होना है, सिक्सटी परसेंट आपको चाहिए। पिछला जो सी टेट है उसमें जहाँ हर सी टेट में सात आठ नौ दस परसेंट इतने लोग पास होते हैं, बहुत ज़्यादा हैं ये। टेट का फ़ायदा ये है कि आप केंद्रीय विद्यालय जहाँ सीबीएसई से एफिलेटेड स्कूल्स में जॉब करना चाहते हैं तो आपको सी टेट करना पड़ेगा। केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय या कोई और स्कूल है। वैलिडिटी लाइफ के लिए है, एक बार पास कर लिया लाइफ लॉन्ग। हाँ, आप मार्क्स को इंक्रीज करने के लिए बार बार दे सकते हैं। एग्जामिनेशन सेंटर्स हैं।
तो हमने चार आपको ऑप्शन दी जाएगी एग्जामिनेशन सेंटर की। कैंडिडेट ने ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, साढ़े सात बजे पहुँच जाना है अगर पेपर टू देना है। अगर आपने पेपर वन देना है जो दोपहर को होगा, 120 मिनट बिफोर पहुँचना है आपने, 12 बजे पहुँच जाना है। कोई भी रीवैल्यूएशन। के बाद में सिलेबस है, सिलेबस अगर आपको पहले वाला जहां आपका पी एस टेट का पता है लगभग वही सिलेबस है, कोई चेंज नहीं है। पिछली बार जिन्होंने सी टेट दिया है उसको उनको भी समझ लेना चाहिए कि सेम सिलेबस है, तैयारी वैसे ही शुरू करनी है। जो पिछली प्रॉब्लम्स आई हैं, वीकनेस आई हैं, एरर आई हैं, उनको रिकॉल करना है कि पिछले एग्ज़ाम में मैंने कौन सी गलतियां की थी, उनको इम्प्रूव करना है और एक्सरसाइज को कंटिन्यू रखना है जो एमसीक्यू की है। एक और ज़रूरी बात है कि नेक्स्ट जो सी टेट होगा उसमें सिलेबस चेंज होने की पूरी संभावना है, क्योंकि न्यू एजुकेशन पॉलिसी के इन्फ्लुएंस में काफ़ी चेंज आ रहे हैं। ये सिलेबस वही है जो आपका 90 परसेंट सिलेबस जो बीएड या डीएलएड में आप पढ़ते हैं, फंडामेंटल थ्योरीज जो पढ़ते हैं, वाइगोत्स्की है, पियाजे है, ब्रूनर है, इंटेलिजेंस की थ्योरी है, लर्निंग की थ्योरी है, ऐसे ही इंक्लूसिव एजुकेशन है, पैडागोजी की बातें, वही थ्योरीज अप्लाई होती हैं। तो ये जो आपका कंटेंट का है, आपने जैसे मैथ, साइंस, सोशल साइंस है, ये आपने एनसीईआरटी की बुक्स ही पढ़नी है। अगर आप पेपर वन दे रहे हैं तो आपने ये ध्यान रखना है कि आप फर्स्ट से फोर्थ तक, फिफ्थ तक के लिए एलिजिबल हो रहे हो, नेचुरली उस लेवल तक की नॉलेज या उस लेवल तक की बुक्स आपको, छवीं तक की बुक्स आपको पढ़ लेनी चाहिए। जो पेपर टू है उन्होंने एट्थ तक के लिए एलिजिबल होना है, नेचुरली वो टेंथ तक की बुक्स को स्टडी कर सकते हैं एनसीईआरटी को। हर हालत में एनसीईआरटी की स्टडी आपको खुद एक बार ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि आप अच्छी तरह से देखोगे तो एनसीईआरटी की हर बुक्स की लाइन में से दो लाइन में, एक लाइन में एक एमसीक्यू ज़रूर बनता है। पेडागॉजी के क्वेश्चन जो है वो ही थ्योरीज पहले अप्लाई होगी। सिंपल नुक्ता है, सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म मैक्सिमम डोमिनेट करता है as a right answer. Environment study का सिलेबस है तो ये डिफरेंट, ये आप इंफॉर्मेशन बुलेटिन में से खुद। लैंग्वेज में नॉर्मली ग्रामर ज़्यादा नहीं आती, कॉम्प्रिहेंशन है, दो पैरे होते हैं और ये जो है आपके पेडागॉजी के जो क्वेश्चन होते हैं, पेडागॉजी के क्वेश्चन मेरे मुताबिक इजी होते हैं क्योंकि रेपिटेशन ऑफ आइडियाज़ होता है और पिछले सीडीपी के जो फंडामेंटल रूल है उनको अप्लाई किया जाता है। अगर आप कंपेयर करो पी एस टेट और सी टेट को, सी टेट मेरे मुताबिक थोड़ा इजी होता है क्योंकि इतने पेपर हो चुके हैं तो वो रिपीट होने की आइडिया और कंसेप्ट और क्वेश्चन की वो कैटेगरी रिपीट होने की संभावना ज़्यादा रहती है।
तो इसके रिगार्डिंग और कोई क्वेश्चन हो आप पूछ सकते हो। आ, कुछ टैग वर्ड्स की वीडियो हैं जो हेल्प कर सकती है आपको मार्क्स जल्दी गेन करने में। कुछ गेस वर्क की वीडियो हैं वो हेल्प कर सकती हैं, क्योंकि जो टेस्ट कंस्ट्रक्टर है एमसीक्यू बनाने वाले हैं वो कुछ एरर करते हैं, उन एरर को आप यूज़ कर सकते हो राइट आंसर तक पहुंचने के लिए। इसके अलावा पेपर कैसे करना है या सिलेबस कैसे ओवरव्यू होगा, वो जो आप जैसे कहोगे वैसे मैं वीडियो डालता रहूँगा। Learn to Actualize doctor Tirath Singh. Thank you.